हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, जैसे कि आप सब जानते हैं, हमारा जो अभी पेज चल रहा है वो वन लाइनर और MCQ का चल रहा है, जिसमें हमने 15 से 16 क्लास है वो पहले कर चुके हैं। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो बेहतरीन लगता है तो आप ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को एंड तक एक बार ज़रूर वॉच करना। ठीक है, हमारा ये चैनल है, ये ITI स्टूडेंट के लिए 100% डेडिकेटेड चैनल है। अगर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन लेवल की कर रहे हैं, फिर आप ITI, cti या फिर अप्रेंटिसशिप स्टूडेंट हैं, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपका जो हम MCQ कर रहे हैं उनसे आपका 60% बेसिक है वो यहाँ से क्लियर होने वाला है। ठीक है, तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है 11 नंबर का, 10 नंबर तक कल हमने कर लिए थे। 11 नंबर है, जब धातु की हार्डनेस का गुण बढ़ाया जाता है तब निम्नलिखित में से कौन सा गुण में वृद्धि होती है। यानी कि जब मेटल को, मेटल में हम हार्डनेस को इंक्रीज करते हैं तो उसके साथ में एक प्रॉपर्टी और इंक्रीज होती है, वो कौन सी प्रॉपर्टी होती है उसके बारे में पूछा गया है। तो क्या ब्रिटलनेस होता है, टफनेस होता है, मेलेबिलिटी होती है या फिर टेनासिटी होती है। ठीक है, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, इनकी डेफिनेशन है ना वो सब की अगर आपको क्लियर है तो आप आसानी से इसका आंसर वो दे पाएंगे। ब्रिटलनेस का मतलब होता है भंगुरता, कोई भी मेटल में भंगुरता का गुण, यानी कि किसी भी मेटल पर अगर हम चोट मारते हैं तो वो क्या होता है, टुकड़ों टुकड़ों में बिखर जाता है, टूट जाता है, उसमें ब्रिटलनेस का गुण होता है। टफनेस, टफनेस का गुण होता है कि जब इसको हम खींचते हैं, मोड़ते हैं, मरोड़ते हैं तो भी टूटता नहीं है, वो टफनेस होता है। ठीक है, मेलेबिलिटी क्या होती है, जिससे क्या हम मेटल की पतली चद्दरें वगैरह हम बना सकते हैं, उसको मेलेबिलिटी कहते हैं। और टेनासिटी, टेनासिटी होता है लचीलापन। जैसे मान लो कि कोई भी, जैसे हमारा रबर होता है जो क्या होता है लचीलापन होता है, उसको तो थोड़ा बहुत हम बेंड करते हैं तो वो अपनी वापस पहले वाली स्थिति में आ जाता है। ठीक है, तो ये क्या होता है, टेनासिटी यानी कि लचीलापन होता है। ठीक है, तो अभी आप इसका आंसर है वो आराम से दे सकते हैं कि जब धातु को हार्डनेस का गुण है वो इंक्रीज करते हैं तो उसके साथ में एक प्रॉपर्टी और इंक्रीज होती है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer, A is the right answer. Brittleness का गुण है वो इंक्रीज होता है, यानी कि जब हम हार्डनेस की इंक्रीज करते हैं तो ब्रिटलनेस का गुण इंक्रीज होता है। ठीक है, जब हम पार्ट की टेम्परिंग करते हैं तो वहाँ पर क्या होती है, ब्रिटलनेस को कम किया जाता है, जिसमें थोड़ी बहुत हार्डनेस भी कम होती है, लेकिन ब्रिटलनेस को कम करने के लिए टेम्परिंग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन। इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें है मटेरियल में निम्नलिखित में से किसके कारण वह स्क्रैच पड़ने का प्रतिरोध करती है। यानी कि कोई भी मेटल है उसके ऊपर हम स्क्रैच डाल रहे हैं तो किसी पर ज़्यादा स्क्रैचेस आ रहे हैं, किसी पर कम स्क्रैचेस आ रहे हैं, किसी पर स्क्रैचेस आ नहीं रही हैं। तो उस मेटल में ऐसी क्या प्रॉपर्टी है उन सब में जिसकी वजह से उनमें क्या है स्क्रैचेस नहीं आ रहे हैं। तो क्या उसमें टफनेस है, क्या डक्टिलिटी है, क्या मेलेबिलिटी है, या फिर हार्डनेस है। तो जैसे मैंने टफनेस का आपको पहले ही बता दिया था, कोई भी चीज़ है वो टफ है यानी कि वो आसानी से टूट नहीं रही है, तो उसमें क्या होगा, टफनेस का गुण होगा, ठीक है, यानी कि मोड़ने मरोड़ने पर भी नहीं टूटती है, वो होती है टफनेस यानी कि चिमड़ापन, ठीक है। डक्टिलिटी, डक्टिलिटी क्या होती है, तो डक्टिलिटी होती है कि जिस मेटल से यानी कि जिस मेटल में डक्टिलिटी प्रॉपर्टी होती है उस मेटल के हम पतले वायर वगैरह बना सकते हैं, यानी कि पतले तार के रूप में उस मेटल को ढाल सकते हैं जिसमें डक्टिलिटी प्रॉपर्टी होती है। मेलेबिलिटी क्या होती है, तो मेलेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो मेलेबिलिटी की वजह से हम क्या कर सकते हैं, उस मेटल की पतली चद्दरें वगैरह बना सकते हैं, ठीक है। और लास्ट हमारा हार्डनेस, यानी कि हार्डनेस क्या होती है कि किसी भी पार्ट को हम घिसने से टूटने से बचाने के लिए उसको क्या करते हैं, हार्ड करते हैं, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं, हार्डनेस का गुण कहते हैं, ठीक है। तो हमें क्या पूछा गया है कि किसके कारण स्क्रैच पड़ने का प्रतिरोध करती है, तो किसके कारण होगा, तो D is the right answer. क्या हो जाएगा, D is the right answer. यानी कि मेटल में अगर हार्डनेस की प्रॉपर्टी है, जितना ज़्यादा मेटल हार्ड होगा उतनी ही कम उस पर स्क्रैचेस आएंगे, ठीक है, उतनी ही कम वो मेटल है वो घिसेगी, स्क्रैचेस आएंगे, ठीक है। I hope आपको सारा कुछ क्लियर हो रहा होगा। मैं कोशिश करूँगा कि हर एक क्वेश्चन के चारों जो पॉइंट्स जो रहते हैं, चारों जो आंसर रहते हैं उनको मैं क्लियर करता चलूँ, ताकि क्या है कि एक साथ हम कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन है वो एक साथ कर सकें, ठीक है। यानी कि हम अगर मान के चलो जैसे हमने कल दस क्वेश्चन किए थे तो दस नहीं, वहाँ पे हमारे कम से कम चालीस क्वेश्चन हो गए थे, ठीक है। तो मल्टीपल चॉइसेस क्वेश्चन होते हैं, इनमें ये क्या होता है, एडवांटेज होता है हमारे लिए, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर, तो इसमें क्या दिया हुआ है, थर्टीन नंबर में है एसआई प्रणाली में लंबाई की बेसिक यूनिट क्या होती है। एसआई सिस्टम में हम लंबाई की यूनिट यानी कि एसआई सिस्टम में हम लेंथ को किस में मापते हैं, क्या सेंटीमीटर में मापते हैं, क्या मीटर में मापते हैं, मिलीमीटर में या फिर माइक्रोमीटर में, ठीक है। तो ये पूछा गया है एसआई सिस्टम। अगर यहाँ पर पूछ लेता एमकेएस प्रणाली, तो मीट्रिक प्रणाली में तो ये सारे ही आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है एसआई स्टैंडर्ड में, एसआई जो प्रणाली होती है उसमें जो लंबाई की बेसिक यूनिट क्या होती है, तो लंबाई की बेसिक यूनिट यहाँ पर क्या हो जाएगी, एसआई यूनिट के अकॉर्डिंग तो एसआई यूनिट के अकॉर्डिंग हमारी जो बेसिक इकाई हो जाएगी वो हो जाएगी मीटर। क्या हो जाएगी? मीटर, यानी कि B is the right answer. B क्या हो जाएगा इसमें? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और क्या होती है, जैसे एम के एस पद्धति होती है तो उसमें क्या आती है? मीटर आती है। ठीक है, और अगर बात करें मीट्रिक प्रणाली, एक मीट्रिक होती है एक ब्रिटिश होती है। मीट्रिक प्रणाली में क्या आ जाएगी? ये चारों यूनिट आ जाएगी मीट्रिक प्रणाली के अंदर में। क्या आ जाएगी? मीट्रिक प्रणाली में ये चारों यूनिट है वो हमारी हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। तो फोर्टीन नंबर में क्या दिया हुआ है? फोर्टीन नंबर में पूछा है निम्न में से कौन सा एक प्रत्यक्ष मापी औजार है, यानी कि डायरेक्ट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है। डायरेक्ट मेजरिंग टूल कौन सा है? क्या स्टैंडर्ड कैलिपर है, क्या सॉरी स्टैंडर्ड स्टील रूल है, क्या आउटसाइड कैलिपर है, क्या ट्राई स्क्वायर है, या फिर स्ट्रेट एज है। तो मैं पहले आपको सबके बारे में क्लियर कर देता हूँ। स्टैंडर्ड स्टील रूल क्या होता है? स्टील रूल के द्वारा हम लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, इन सब चीज़ों की एक ही टूल के माध्यम से क्या कर सकते हैं, नाप ले सकते हैं। इस पर मीट्रिक और ब्रिटिश दोनों प्रणालियों में निशान बने होते हैं। स्टैंडर्ड स्टील रूल का जो लीस्ट काउंट होता है वो कितना होता है, एक बटे दो एम एम या फिर पॉइंट फाइव मिलीमीटर रहता है। ठीक है, स्टैंडर्ड स्टील रूल होता है, ये स्टेनलेस स्टील का बनाया जाता है। ठीक है, सेकंड नंबर है हमारा आउटसाइड कैलिपर। तो आउटसाइड कैलिपर क्या होता है? आउटसाइड कैलिपर के द्वारा हम बाहरी कोई भी माप माप सकते हैं, यानी बाहरी व्यास, लंबाई, चौड़ाई, ठीक है, बाहरी ऊंचाई, यानी कि बाहरी साइज हम कोई भी है वो आउटसाइड कैलिपर के द्वारा माप सकते हैं। ये आउटसाइड कैलिपर का जो साइज है वो डिपेंड करता है कि हम किसके ऊपर इसकी माप को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग ही इसका क्या रहता है, लीस्ट काउंट रहता है, इसकी एक्यूरेसी रहती है। आउटसाइड कैलिपर जो होता है यह हाई कार्बन स्टील का अगर बना होगा तो इसके पॉइंट को हार्ड एंड टेम्पर करते हैं घिसने से बचाने के लिए। अगर ये माइल्ड स्टील का बना हुआ होगा तो इसके पॉइंट्स को हम केस हार्ड करते हैं ताकि इनके जो वर्किंग पॉइंट होता है उसको हम घिसने से बचा सकें। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है ट्राई स्क्वायर। नेक्स्ट क्या आता है हमारा ट्राई स्क्वायर। ट्राई स्क्वायर क्या चीज़ होती है? तो ट्राई स्क्वायर यानी कि समांतर लाइनें खींचने के लिए, स्ट्रेट लाइन लगाने के लिए मार्किंग करते समय, इसके अलावा कोण चेक करने के लिए यानी कि 90 डिग्री एंगल में समकोण में चेक करने के लिए, यानी कि क्या कह सकते हैं हम उसको, कोई भी पार्ट जो हमारा है, जॉब है, उसकी स्क्वायरनेस चेक करने के लिए ट्राई स्क्वायर का यूज़ किया जाता है।
ट्राई स्क्वायर होता है, ये भी कार्य के अकॉर्डिंग अलग अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है। एडजस्टेबल होता है, सॉलिड टाइप होता है यानी कि फिक्स टाइप होता है। इसका जो ब्लेड होता है ये हाई कार्बन स्टील का बना हुआ होता है, जिसको हम घिसने से बचाने के लिए क्या करते हैं, हार्ड एंड टेम्पर करते हैं। इसका स्टोक है वो सॉफ्ट मेटल का, हार्ड लकड़ी का बना हुआ होता है, ठीक है। इसके स्टोक की मोटाई ज़्यादा होती है, ब्लेड होता है वो पतला होता है। इसके अलावा जो ट्राई स्क्वायर से सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन होता है कि ट्राई स्क्वायर की एक्यूरेसी क्या होती है। तो ट्राई स्क्वायर की एक्यूरेसी वो बहुत कम स्टूडेंट को पता होता है। तो ट्राई स्क्वायर की एक्यूरेसी प्रति 10 मिलीमीटर में, प्रति 10 मिलीमीटर में zero point zero zero दो एम एम होती है। कितनी? Zero point zero zero दो एम एम एक्यूरेसी इसकी होती है। किसकी? ट्राई स्क्वायर की एक्यूरेसी अगर पूछ लिया जाए तो zero point zero zero दो मिलीमीटर होती है प्रति 10 मिलीमीटर में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन नंबर, सॉरी इसका आंसर नहीं बताया ना आपको। तो इसमें क्या पूछा है कि कौन सा एक प्रत्यक्ष मापी औजार है, यानी कि डायरेक्ट मेजरिंग टूल है। तो आउटसाइड कैलिपर है, ये इनडायरेक्ट हो गया। और स्ट्रेट एज, स्ट्रेट एज का काम क्या होता है कि कोई भी पार्ट्स है उसको स्ट्रेट सीधा करने के लिए, पैरेलल करने के लिए या किसी के समांतर उसको निश्चित हाइट तक उठाने के लिए स्ट्रेट एज का यूज करते हैं हम, ठीक है। ये भी अलग-अलग होते हैं, कास्ट आयरन के होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये ग्रेनाइट के भी होते हैं। इसके अलावा ये किसके बने हुए होते हैं, जो हमारे स्ट्रेट एजेस होते हैं, ये स्टील के स्ट्रेट एज भी बने होते हैं, ठीक है। तो ये अलग-अलग स्ट्रेट एज कार्य के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं। ट्राई स्क्वायर होता है, इसका काम होता है कि स्क्वायरनेस को चेक करना, समांतर लाइनें खींचना, ठीक है। लेकिन जो हमारा स्टैंडर्ड स्टील रूल होता है उस पर क्या लगी होती है, मेजरिंग की हुई होती है, माप उस पर लिखा हुआ होता है उसका खुद का, ठीक है। तो इसलिए वो क्या हो जाएगा, हमारा जो स्टील रूल होगा ये क्या हो जाएगा, हमारा डायरेक्ट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, A is the right answer, standard steel rule यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन नंबर। फिफ्टीन नंबर में क्या दिया हुआ है कि स्टील रूल का लीस्ट काउंट होता है। तो स्टील रूल का लीस्ट काउंट मैंने अभी जस्ट बताया था आप लोगों को पहले वाले क्वेश्चन में। तो फटाफट से आंसर दीजिए हमें, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इसका आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि अगर आपने कनेक्ट होकर वीडियो देख रहे हैं तो आपको इसका आंसर है वो ज़रूर मालूम होगा। और डियर फ्रेंड, जब तक आप हमसे कनेक्ट होकर वीडियो को नहीं वॉच करेंगे तो आपका इसका प्रॉफिट है वो नहीं मिलने वाला है। इसलिए मैं आपके लिए शॉर्ट शॉर्ट वीडियो लेकर आता हूँ, बीस से पच्चीस मिनट का, पंद्रह मिनट का, दस मिनट का, ताकि कि आप जितनी देर भी देखें तो आपको बोरिंग महसूस ना हो और आप हमसे कनेक्ट होकर रहें, ठीक है। तो जब भी आप वीडियो देखें तो कनेक्ट होकर देखिएगा, आपके सारे डाउट्स वो क्लियर होते जाएंगे। तो स्टील रूल का लीस्ट काउंट कितना होता है कमेंट कीजिएगा।
क्या ज़ीरो पॉइंट वन मिलीमीटर होता है, क्या zero point zero five millimetre होता है, क्या zero point zero one millimetre होता है, क्या ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर होता है। ठीक है, तो कौन सा आंसर होगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट हमारा सिक्सटीन नंबर, तो सिक्सटीन नंबर में क्या दिया हुआ है, बी आई एस को जाना जाता है, यानी कि बी आई एस को किस नाम से जाना जाता है, बी आई एस की फुल फॉर्म यहाँ पर पूछी गई है। तो बी आई एस की फुल फॉर्म क्या होती है, बी आई एस का मतलब क्या होता है, क्या अंतर्राष्ट्रीय मानक ब्यूरो होता है, क्या औद्योगिक मानक ब्यूरो होता है, क्या भारतीय मानक ब्यूरो होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाता है, तो बी आई एस यानी कि बी आई एस का फुल फॉर्म क्या होता है, bureau of Indian standard, B I S bureau of Indian standard. तो बी आई एस का क्या हो जाएगा, भारतीय मानक ब्यूरो, यानी कि C is the right answer. भारतीय मानक ब्यूरो, बी आई एस को बोलते हैं ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, भारतीय मानक ब्यूरो इसका आंसर है वो हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा सेवनटीन नंबर क्वेश्चन। तो सेवनटीन नंबर में क्या दिया गया है, कैलिपर्स निम्न में से किस मटेरियल से बनाए जाते हैं। कैलिपर्स किस मटेरियल के बनाए जाते हैं, जो कैलिपर इसमें देखिए अब क्या है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं वर्नियर कैलिपर और कैलिपर। तो पूछा यहाँ पर कैलिपर का मटेरियल है, ज़्यादातर बच्चे क्या करेंगे वर्नियर कैलिपर का लगा के आएंगे। कई बार क्या होता है वर्नियर कैलिपर पूछा हुआ होता है और कैलिपर का लगा कर आ जाते हैं। तो अगर आपको कैलिपर्स दिया हुआ है तो यहाँ पर ओनली कैलिपर्स की बात की गई है, कौन सी की, यानी आउटसाइड इनसाइड ओरले कैलिपर, हर्माफ्रोडाइट कैलिपर, इनकी बात की गई है। अगर यहाँ पर वर्नियर लगा देता तब हम वर्नियर कैलिपर यानी कि जो हमारा वर्नियर कैलिपर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है उसकी तरफ जाते। ठीक है, तो वर्नियर कैलिपर है ये भी मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था। क्या टूल स्टील का बनाया जाता है, हाई कार्बन स्टील का बनाया जाता है, माइल्ड स्टील का बनाया जाता है, या फिर ब्रास का बनाया जाता है। तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि कैलिपर्स हमारे यहाँ वो किसके बनाए जाते हैं, क्या टूल स्टील के, हाई कार्बन स्टील के, माइल्ड स्टील के, या फिर ब्रास के, तो किसके बनाए जाते हैं। तो डियर फ्रेंड मैंने आपको बताया था, तो उसमें क्या है, मैंने हाई कार्बन स्टील भी बताया था और माइल्ड स्टील भी बताया था, लेकिन मैंने प्रायोरिटी किसको दी थी, पहले कौन सा बताया था, हाई कार्बन स्टील, यानी कि प्रायोरिटी मैंने वहाँ पर किसकी दी थी, हाई कार्बन स्टील की प्रायोरिटी आपको दी थी। तो यानी कि जो कैलिपर्स होते हैं उनको हम प्रायोरिटी किसकी देंगे, हाई कार्बन स्टील की। तो क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा एटीन नंबर। एटीन नंबर में क्या है, एल्यूमिनियम ब्लॉक की स्मूथ फिनिश के लिए निम्नलिखित में से कौन सी फाइल उपयुक्त होती है? एल्यूमिनियम ब्लॉक की स्मूथ फिनिश के लिए कौन सी फाइल है वो उपयुक्त होती है? यानी कि एल्यूमिनियम का कोई पार्ट या जॉब है उसकी हमें क्या करनी है, फाइलिंग करनी है और फिनिशिंग भी आनी चाहिए साथ में। तो क्या वहाँ पर डबल कट फाइल यूज करेंगे, क्या कर्व्ड कट यूज करेंगे, क्या रास्प कट फाइल यूज करेंगे, क्या फिर सिंगल कट फाइल यूज करते हैं? तो वहाँ पर हम कौन सी फाइल यूज करते हैं? तो ये जो मैंने फाइल का जो थ्योरेटिकल क्लियर करवाया था वहाँ पर मैंने सारा कुछ इसमें क्लियर किया है, ठीक है। तो डियर फ्रेंड, आप हमारे चैनल के साथ जुड़िए, हमारे चैनल पर अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, उनको आप वॉच कीजिए, आपका सारा कुछ वो क्लियर होता जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि डबल कट फाइल होती है वो नॉर्मल सभी कार्यों के लिए हम यूज करते हैं, रफ कार्यों के लिए भी, स्मूथ कार्यों के लिए भी, ठीक है, हार्ड मेटल के लिए भी यूज करते हैं। कवर्ड कट फाइल होती है, ये किसके लिए यूज करते हैं हम, प्लास्टिक वगैरह के लिए, लकड़ी वगैरह के लिए, रबर वगैरह के लिए, यानी कि सॉफ्ट मेटल के लिए, चमड़े वगैरह के लिए यूज करते हैं। वहीं पर अगर रास्प कट की मैं बात करूं तो रास्प कट फाइल हम कहाँ पर यूज करते हैं, ज़्यादातर रबर वगैरह पे, प्लास्टिक वगैरह पे इसका यूज है वो किया जाता है। यानी कि रास्प कट फाइल है, आप कहाँ पर देख सकते हैं, जो टायर पंचर की जो शॉप होती है, दुकान होती है, वहाँ पर जो फाइल उसके पास रहती है, जो ट्यूब के ऊपर वो फाइलिंग करता है, तो वो रास्प कट फाइल उसके पास रहती है, ठीक है। लास्ट हमारा सिंगल कट फाइल। तो सिंगल कट फाइल का यूज हम करते हैं सॉफ्ट मेटल पे और साथ में जहाँ पर फिनिशिंग लानी हो, ठीक है, यानी कि फिनिशिंग के लिए और सॉफ्ट मेटल पर यूज करते हैं। तो ये क्वेश्चन है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है डियर फ्रेंड, क्योंकि एल्यूमिनियम ब्लॉक का ही ज़्यादातर पूछा जाता है कि एल्यूमिनियम ब्लॉक के लिए या एल्यूमिनियम के लिए स्मूथ फिनिशिंग करनी है तो कौन सी फाइल यूज करेंगे। तो D is the right answer, क्या हो जाएगा, D is the right answer, यानी कि सिंगल कट फाइल हमारी हो जाती है, ठीक है। यानी कि एल्यूमिनियम ब्लॉक पर स्मूथ फिनिशिंग के लिए सिंगल कट फाइल का यूज है वो किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा 19 नंबर क्वेश्चन। तो 19 नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, सेंटर पंच का पॉइंट एंगल होता है। सेंटर पंच का पॉइंट एंगल पूछा गया है, क्या 30 डिग्री होता है, क्या 60 डिग्री होता है, क्या 90 डिग्री होता है, या फिर 120 डिग्री होता है। तो सेंटर पंच का पॉइंट एंगल कितना होता है, क्या 30 डिग्री होता है, 60 डिग्री, 90 डिग्री या फिर 120 डिग्री, कितना होता है?
तो सेंटर पंच के पॉइंट की बात करें उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ थर्टी डिग्री कौन सा एंगल होता है, थर्टी डिग्री। तो ये एंगल पूछा गया है इसमें, तो ये एंगल थर्टी डिग्री होता है किसका, प्रिक पंच का। ठीक है, ये थर्टी डिग्री एंगल किसका होता है, प्रिक पंच का होता है। सिक्सटी डिग्री की अगर मैं बात करूँ, सिक्सटी डिग्री की बात करूँ तो वो किसका होता है, डॉट पंच का होता है। ठीक है, सिक्सटी डिग्री की अगर मैं बात करूँ तो वो होता है हमारा डॉट पंच का। नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री की अगर मैं बात करूँ तो वो होता है हमारा सेंटर पंच का। सेंटर पंच का कोण कितना होता है, नाइन्टी डिग्री। तो इसमें क्या हो जाएगा, सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सेंटर पंच का पॉइंट कितना होता है, नाइन्टी डिग्री होता है। इसके यूज की अगर हम बात करें तो जहाँ पर हमें ड्रिल करना है, ड्रिल होल बनाना है, तो वहाँ पर सेंटर मार्क लगाने के लिए, कोई भी जैसे कोई कॉर्नर वगैरह बनाने के लिए या कोई भी चीज़ का सेंटर निकालने के लिए हम सेंटर पंच का यूज़ करते हैं, सेंटर मार्क करने के लिए। इसके अलावा जो प्रिक पंच होता है उसका यूज हम करते हैं डिवाइडर के पॉइंट को स्थान देने के लिए, इसका एंगल होता है तीस डिग्री। इसके अलावा सॉफ्ट मेटल पर पंचिंग करने के लिए भी प्रिक पंच का यूज करते हैं। लास्ट हमारा होता है डॉट पंच। तो डॉट पंच का यूज हम कब करते हैं, नॉर्मल पंचिंग करने के लिए, यानी सभी साधारण कार्यों के लिए हम डॉट पंच का यूज करते हैं, जिसका एंगल है वो सिक्सटी डिग्री होता है। ठीक है, इसके अलावा एक क्वेश्चन और निकल कर आता है पंच से, तो वो क्या होता है, एक क्वेश्चन और है ना पंचिंग से निकल कर आता है, तो उसमें पूछा जाता है कि सिक्सटी डिग्री प्रिक पंच का कोण, क्या sixty degree, sixty degree prick punch का कोण पूछा जाता है। तो इसने सिक्सटी डिग्री आपको ऑलरेडी दे ही दिया। डियर फ्रेंड, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, कहीं आप प्रिक पंच नाम देखते ही थर्टी डिग्री पर निशान लगा दोगे तो गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इसने क्या कर दिया, already prick punch sixty degree prick punch का एंगल पूछा है, तो क्या हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री ही इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगर ये सीधा यहाँ पर सिक्सटी डिग्री ना दे करके, सिक्सटी डिग्री ना दे करके यहाँ पर सीधा प्रिक पंच पूछता तब इसका एंगल है वो थर्टी डिग्री होता। अब इसने क्या किया, पहले सिक्सटी डिग्री प्रिक पंच लिख दिया, तो इसका एंगल कितना होगा, सिक्सटी डिग्री ही होगा। ठीक है, इसको ध्यान में जरूर रखना, क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का ट्वेंटी नंबर, वी ब्लॉक में उपलब्ध होते हैं। वी ब्लॉक क्या ए और बी ग्रेड में होते हैं, ए बी और सी ग्रेड में होते हैं, ए ग्रेड में होते हैं या फिर बी ग्रेड में होते हैं। तो वी ब्लॉक का ग्रेड यहाँ पर पूछा गया है। तो वी ब्लॉक का ग्रेड यहाँ पर क्या रहता है, क्या ए और बी ग्रेड रहता है, ए बी सी रहता है, ए ग्रेड रहता है या फिर बी ग्रेड रहता है। तो कौन सा ग्रेड यहाँ पर रहने वाला है, तो मैं आपको बता दूं कि वी ब्लॉक ए और बी दो ग्रेडों में मिलते हैं। वी ब्लॉक ए और बी दो ग्रेडों में मिलते हैं। वहीं पर अगर एंगल प्लेट की बात करें, वहीं पर अगर हम एंगल प्लेट की बात करें तो वो एक और दो में रहने वाले हैं। ठीक है, एक और दो ग्रेड में, एक ग्रेड और दो ग्रेड में आपको मिलते हैं क्या, एंगल प्लेट। ठीक है, वी ब्लॉक आएगा ए और बी ग्रेड, एंगल प्लेट अगर आएगा तो एक और दो ग्रेड में मिलता है। इन दोनों में कन्फ्यूज़न रहता है, इसलिए मैं आपको साथ साथ में क्लियर कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर हम देखें A grade V block, A grade V block, तो इसका यूज होता है टूल रूम में। यह हाई क्वालिटी टूल स्टील का बना हुआ होता है। इसका साइज वो सौ मिलीमीटर तक होता है। वहीं पर अगर हम बात करें बी ग्रेड की, तो बी ग्रेड का जो हमारा होता है इसका यूज हम वर्कशॉप में करते हैं। इसका जो साइज होता है वो तीन सौ मिलीमीटर तक का होता है। और इसके मेटल की अगर हम बात करें तो यह क्लोज ग्रेन कास्ट आयरन का बनाया जाता है। ठीक है डियर फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको बेहतरीन लगता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अपना सपोर्ट कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।